हो लौट कर वापस कभी।
सोता हूँ कभी रो बिना ओ सनम।
ओके दोस्तों, अगर आप लोग भी चाहते हो इस टाइप से sad status क्रिएट करना तो आज की इस वीडियो में आप लोग को ना बताऊंगा कि कैसे sad status को क्रिएट कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, तो आप लोगों को ना पिंटरेस्ट एप्लीकेशन में चले जाना होगा एंड आप लोग को यहाँ सर्च बार में आना होगा। सर्च बार में आप लोग को सर्च कर देना होगा सैड फोटो कार्टून, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं सैड फोटो कार्टून सर्च कर दिया हूँ। सर्च होने के बाद आप लोग को बहुत सारे सैड फोटो मिल जाएंगे। ऐसे आप लोग यहाँ से फ़ोटो को डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी डाउनलोड होने के बाद आप लोग को पिक्सार्ट एप्लीकेशन में अपने फ़ोटो को ऐड करना होगा। तो आप लोग को पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। ओपन होने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एडिट ए फ़ोटो का ऑप्शन है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों को ना बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे आप लोग को ब्लैक कलर सेलेक्ट करके कुछ इस टाइप से यहाँ पे आ जाना होगा। आने के बाद आप लोग को यहाँ टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा एंड आप लोग को यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा। तो क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड कुछ इस टाइप से आप लोग अपने वीडियो में रख लीजिएगा। तो यहाँ पे रखने के बाद यहाँ से सेव कर देंगे एंड सेव होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फोटो का ऑप्शन है, ठीक है। तो ऐड फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड आप लोग जितना भी फोटो को आप लोग डाउनलोड किए होंगे पिंटरेस्ट एप्लीकेशन से, सिंपल से उसको यहाँ पे पहले हम लोग ऐड कर देंगे। तो ऐड करने का तरीका आप लोग यहाँ से ऐड कर दीजिएगा। कुछ इस टाइप से इसको बड़ा करके बड़ा करके यहाँ पे हम लोग अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट होने के बाद आप लोग को यहाँ पे देख सकते हो स्टिकर का ऑप्शन है, तो स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड आप लोग को सर्च बार में सर्च कर देना होगा ब्लैक शैडो, ठीक है। आप लोग देख सकते हो ब्लैक शैडो यहाँ पे सर्च करने के बाद हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप लोग को इस ब्लैक शैडो को यहाँ पे ले लेना होगा। कुछ इस टाइप से इसको बड़ा करने के बाद यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर देना होगा फ़ोटो के आसपास में, ठीक है। तो अभी आप लोग देख सकते हो मैं फ़ोटो के आसपास में इसको यहाँ पे ऐड कर दिया हूँ। अभी ऐड होने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, सिंपल से अगर आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट को लिखना चाहते हो, जो भी सॉन्ग है यहाँ पे आप लोग सॉन्ग को लिखना चाहते हो तो यहाँ से इजीली लिख सकते हो एंड लिखने के बाद कुछ इस टाइप से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। आप लोग को बहुत सारे यहाँ पे फाउंट मिल जाएंगे, किसी भी फाउंट का सेलेक्ट करके आप लोग बना सकते हो, ठीक है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी आप लोग लिख सकते हो, सॉन्ग का नेम भी लिख सकते हो या फिर अपने शायरी भी यहाँ पे आप लोग ऐड कर सकते हो। तो चलिए यहाँ से हम यहाँ इसको स्किप कर देते हैं। स्किप करने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, सिंपल से यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा एंड स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा ड्रॉ का ऑप्शन। तो ड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक कर देना होगा, सेव इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। अभी आप लोग को जितना भी फ़ोटो आप लोग डाउनलोड किए हो यानी कि पाँच छः फ़ोटो को इस टाइप से आप लोग को क्रिएट कर लेना होगा। फ़ोटो क्रिएट करने के बाद पिक्सार्ट एप्लीकेशन से हम लोग सिंपल से vn application में चले जाएंगे। vn application में आने के बाद आप लोग को प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा, न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा। अभी आप लोग को फ़ोटो वाले सेक्शन में जाना होगा एंड आप लोग सबसे पहले ना एक फ़ोटो का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर देना होगा। कुछ इस टाइप से बैकग्राउंड आप लोग लगा सकते हो या फिर अपने हिसाब से कोई सी भी आप लोग बैकग्राउंड ऐड कर सकते हो। तो सिंपल से ओरिजिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, नाइन बाई सोलह रेशियो रख लेंगे। अभी रखने के बाद आप लोग को स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो आप लोग को यहाँ पे ब्लर का ऑप्शन मिलेगा, ब्लर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा एंड पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके यहाँ चालीस के आसपास में आप लोग को रख लेना होगा। रखने के बाद आप लोग को इस फोटो को पंद्रह सेकेंड के आसपास में कर लेना होगा। ओके दोस्तों, पंद्रह सेकेंड तक रखने के बाद आप लोग को सिंपल से क्या करना होगा, फोटो वाले ऑप्शन पे जाना है, फोटो एंड वीडियो पे जाना है। जो भी आप लोग पिक्सार्ट एप्लीकेशन से फोटो को क्रिएट किए हो ना, उस फोटो को ऐड कर देना होगा। तो सिंपल से यहाँ से हम ऐड कर देंगे। ऐड होने के बाद कुछ इस टाइप से इसको यहाँ पे बड़ा कर देना होगा। बड़ा करने के बाद आप लोग को यहाँ पे कुछ इस टाइप से इसको अच्छे से एडजस्ट कर देना होगा। ओके दोस्तों, अच्छे से एडजस्ट होने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फोटो एंड वीडियो का ऑप्शन है। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फोटो एंड वीडियो पे जाएंगे तो सबसे पहले आप लोगों को ना कुछ इस टाइप से स्टिकर ऐड कर देना होगा। स्टिकर ऐड करने के बाद आप लोग को यहाँ पे ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से स्क्रीन कर देना होगा। स्क्रीन करने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से बड़ा करके यहाँ पे अपने फ़ोटो को फ्रेम में सेट कर देना होगा। तो यहाँ पे अच्छे से सेट करने के बाद इसको पूरे वीडियो में हम लोग अप्लाई कर देंगे। अप्लाई होने के बाद आप लोग को दोबारा से फोटो एंड वीडियो वाले ऑप्शन पे जाना होगा एंड आप लोग को वीडियो वाले सेक्शन में आने के बाद एक कोई सा भी लिरिक्स आप लोग को यहाँ पे ले लेना होगा। लिरिक्स लेने के बाद आप लोग को ब्लेंडिंग पे क्लिक करके यहाँ से स्क्रीन कर देना होगा एंड आप लोग को कुछ इस टाइप से वीडियो को चला देना होगा। चलाने के बाद आप लोग को लिरिक्स को कुछ इस टाइप से बड़ा करके यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर देना होगा। ठीक है, अगर आप लोग का लिरिक्स इधर उधर हो सकता है तो आप लोग छोटा बड़ा करके अच्छे से यहाँ पे एडजस्ट कर देना होगा। ठीक है, अभी लिरिक्स को एडजस्ट होने के बाद आप लोग को एक काम क्या करना होगा, दोबारा से फोटो एंड वीडियो पे क्लिक करना होगा एंड आप लोग को इस टाइप से म्यूजिक मिल जाएगा।
ये ऑल मटेरियल आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपल से ब्लेंडिंग पे जाके इसको भी स्क्रीन कर देंगे एंड इसको इस टाइप से यहाँ पे बीच में हम लोग सेट कर देंगे, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हम लोग का स्टेटस कुछ इस टाइप से दिख रहा है। अब बात करें ऊपर ले जाने की, स्लाइड करने की, तो आप लोग को फ़ोटो को थोड़ा सा और बढ़ा लेना होगा। बढ़ाने के बाद आप लोग को क्या करना, सिंपल से फ़ोटो को लास्ट में आने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से यहाँ पे स्प्लिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कट लगा देना होगा, ठीक है। अभी कट लगाने के बाद आप लोग को अपने फ़ोटो पे जाना होगा एंड आप लोग को यहाँ पे की फ्रेम का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो की फ्रेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड आप लोग को फ़ोटो के लास्ट में जाना होगा एंड दोबारा से यहाँ पे की फ्रेम का यूज कर लेना होगा। यूज करने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से फ़ोटो को यहाँ पे ऊपर ले जाना होगा एंड आप लोग को दोबारा आना है एंड पीएनजी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड आप लोग को इस पर भी की फ्रेम लगाना होगा एंड लास्ट में चले जाना होगा। लास्ट में जाने के बाद की फ्रेम का यहाँ पर भी यूज कर लेना होगा एंड कुछ इस टाइप से इसको भी यहाँ पे जाके सेट कर देना होगा, ठीक है। अभी इतना होने के बाद अब आना है आप लोग को लिरिक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड की फ्रेम को यहाँ पे यूज करना होगा एंड आप लोग को सिंपल से यहाँ लास्ट में भी की फ्रेम का यूज करके कुछ इस टाइप से लिरिक्स को भी ऊपर रख लेना होगा। अभी इतना रखने के बाद आप लोग को म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके की फ्रेम पे क्लिक करके एंड लास्ट में आके की फ्रेम लगा देना होगा एंड इसको भी कुछ इस टाइप से बीच में अच्छे से एडजस्ट कर देना होगा। ओके, अभी आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से लिरिक्स एंड फोटो लग चुका है, ठीक है। तो ऐसे आप लोग और भी फ़ोटो ऐड करके वीडियो को बना सकते हो। एक फ़ोटो और आप लोग को एडजस्ट करके बता देता हूँ, क्योंकि वीडियो मैं बनाऊँगा तो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल से हम लोग आएंगे, प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फ़ोटो एंड वीडियो पे आएंगे। फ़ोटो वाले ऑप्शन पे आने के बाद आप लोग को एक फ़ोटो ऐड ऐड कर देना होगा। ऐड करने के बाद आप लोग को सिंपल से इसको थोड़ा सा बड़ा कर देना होगा, ठीक है। अभी बड़ा करने के बाद कुछ इस टाइप से इसको एडजस्ट कर देना होगा। एडजस्ट होने के बाद दोस्तों आप लोग को सिंपल से फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग अच्छे से देखिएगा, दोबारा से आप लोग को की फ्रेम पे लगाना होगा एंड फ़ोटो के लास्ट में जाके आप लोग को यहाँ पे की फ्रेम को यूज कर लेना होगा। यूज करने के बाद आप लोग को फ़ोटो को कुछ इस टाइप से यहाँ पे लेके चले जाना होगा एंड आप लोग को दोबारा से आना है एंड आप लोग को पीएनजी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड की फ्रेम को यूज करके एंड वीडियो के लास्ट में आप लोग को की फ्रेम को यूज कर देना होगा। की फ्रेम को यूज करने के बाद कुछ इस टाइप से आप लोग अच्छे से यहाँ पे ले जाके एडजस्ट कर दीजिएगा एंड दोबारा से आना है आप लोगों को एंड लिरिक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके की फ्रेम को लगा के एंड आप लोग को लास्ट में भी की फ्रेम को यूज कर देना होगा एंड कुछ इस टाइप से लिरिक्स को भी यहाँ पे एडजस्ट कर देना होगा। ओके, एडजस्ट होने के बाद सिंपल से आप लोग को म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके की फ्रेम को लगा देना होगा एंड आप लोगों को यहाँ पर भी की फ्रेम के यूज करके बीच में कुछ इस टाइप से एडजस्ट कर देना होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो इस टाइप से आप लोग sad status sad video को बना सकते हो। I hope आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप लोग का कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग इजीली कमेंट में पूछ सकते हो या फिर हमारे इंस्टाग्राम पर भी आप लोग पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।